अध्याए आठ अब जो बाते हम कह रहे हैं, उन में से सबसे बड़ी बात ये है, कि हमारा ऐसा महायजक है, जो स्वर्ख पर महामहिम के सिहासन के दहने जा बैचा है. वो पवित्र स्थान और उस सचे तंबू का सेवक हुआ, जिसे किसी मनुष्य ने नहीं, वरन प्रभू ने खड़ा किया था. हर एक महायजक भेट और बलिदान चड़ाने के लिए ठेहराया जाता है, इस कारण अवश्य है कि इसके पास भी कुछ चड़ाने के लिए हो, यदि वो प्रतिपर होता, तो कभी याजक ना होता, इसलिए कि विवस्था के अनुसा भेट चड़ाने वाले तो हैं, जो स्वर जो नमूना तुझे बहार पर दिखाया गया था, उसकी अनुसार सब कुछ बनाना, पर उसको उनकी सेवकाई से बढ़कर मिली, क्योंकि वो और भी उत्तम वाचा का मध्यस्त ठेहरा, जो और उत्तम परतिज्याओं के सहरे बांदी गई है, क्योंकि यदि वो पहली वाचा निर्दोश होती, तो दूसरी के लिए अफसर ना ढूड़ा जाता, पर वो उन पर दोश लगा कर कहता है कि प्रभु कहता है, देखो, वे दिन आते हैं, कि मैं इस्राइल के घराने के साथ, और यहुदा के घराने के साथ, नई वाचा बातूंगा, ये उस वाचा के समान न होती, जो मैंने उनके बाप दादों के साथ, उस समय बादी थी, जब मैं उनका हाथ पकड़कर, उन्हें मिस्र देश से निकाल लाया, क्योंकि वे मेरी वाचांपर इस दिर न रहें, और मैंने उनकी सुधी न न नहीं, प्रभु यही कहता है, भे प्रभु कहता है, कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद इस्राइल के खराने के साथ बादूँगा, वो यह है, कि मैं अपनी व्यवस्था को उनके मनों में डालूँगा, और उसे उनके हर्दे पर लिखूँगा, और मैं उनका परमेश्वर ठेहरूँगा, और वे मेरे लोग ठेहरेगे, हरे, अपने देशवाले को और अपने भाई को ये शिक्षा न देगा, कि तु प्रभू को पहचान, क्योंकि छोटे से बड़े तक सब मुझे जान लेंगे, क्योंकि मैं उनके अधर्म के विशे में देयावंध होंगा, और उनके बापों को फिर स्मरण न करूंगा। नई वाचा के स्थापन से उसने प्रथम वाचा को पुरानी ठेहराया, और जो वस्तु पुरानी और जीन हो जाती है, उसका मिट जाना अनिवारे है। वाचा का विशे में खुरानी एफिर स्मर के विशे एंगा। झाल झाल